अब आए हो तो चैनल को सब्सक्राब करके जरूर जाएं और साथी दिखराओं को बेल आइकन उसे दबाकर नोटिफिकेशन पाएं नमस्कार दोस्तों इस वक्त की सबसे जो बड़ी ख़बर आ रही है वो इंडिपेंडन टीवी की ओर से आ रही है जैसे कि आपको मालूम है कि इंडिपेंडन टीवी ने जो तारीक जारी की थी कि आपके सिगनल्स को रिज्यूम कर दिया जाएगा वो थी 19 जून और अब इंडिपेंडन टीवी ने एक बार फिर से बदलाव करते हुए इस तरीक को बदल दिया है और कर दिया है 22 जून अब इंडिपेंडन टीवी कहता है कि 22 जून के आसपास आपके सिगनल्स को रिज्यूम किया जा सकता है उन्होंने यह नहीं कहा है कि 22 जून को आपके सिगनल्स को रिज्यूम कर दिया जाएगा जी हाँ वहाँ पे expected लिखा आ रहा है कि वहाँ उमीद है कि आपके signals को एक बार फिर से resume कर दिया जाएं रुकावट के लिए खेद है जैसे कि आपको मालूमी है कि independent TV के पास पैसा बिल्कुल भी नहीं बचाया है जिसके चलते वो agreement को finalize नहीं कर पा रहे हैं और transponders के signals को वापिस से resume नहीं कर पा रहे हैं तो सबसे बाड़ा जो कारण है वो यही है जिसके चलते आपको इतनी बड़ी दिखते जो है जेलनी पड़ रही है अगर independent TV के पास काफी पैसा पहले ही मुझूद होता तो आपको इतनी दिखतों का सामना आज के वक्त में करना ही ना पड़ता तो आप जैसे की उमिद लगाए बैटे हैं कि 22 जून के आज पास आपके signals को resume किया जा सकता है तो देखी भूल जाए इसमें और आपको extension देखने को मिल सकती है इंडिपेंडन्ट टी वी ने कोई आज ही डेट जारी नहीं की है पहले से वह काफी data जारी करता आ रहा है कि जी के चैनल साब के इस तरहीं शुरू हो जाएंगे वह चैनल साब को अभी देखने को दिये चाँ रहे थे वह भी बंद हो गये वहीं है जिसके वज़े से आपको इतनी देखते हैं जो जहनी पड़ रही है कस्टमर केर भी बड़ी मुश्किर से रिस्पोंस दे रहा है mostly जो कोल्स है वो इनकी busy ही जा रही है तो देखते हैं कि 22 जून के आसपस भी क्या हो जाता है अच्छी बात अगर हो जाएं लेकिन उमीद द्रह थोड़ी कम ही नज़रा रही है दोस्तों भी कि जो खबर थी इंडिपेंडेट इवी के और से वो इसी तरह से आई थी यदि मुझे और भी कोई खबर आती है तो जूरूर आपके साथ में शेयर करूँगा नमस्ट